जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Pankaj Foji Study Group पे। आज हम बात करने वाले ssc gd में। जी हाँ, ssc gd में बहुत ज़्यादा डाउट बच्चों के आ रहे हैं। पहले हम बात करने वाले हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर होने वाला है, क्योंकि कंपेयर करेंगे पिछले साल के इस साल के दोनों पेपर में कि आपके कब रिजल्ट होने आया, आउट हुआ था, कब आपका फिजिकल होने वाला है और क्या कुछ होने वाला है फिजिकल में। पहला टॉपिक होगा। दूसरा होगा आपके नंबर कम है तो उन, उन बच्चों को क्या फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। normalization के बारे में बात करेंगे कि आपके नंबर कहाँ तक जा सकते हैं, क्या आपके 50 नंबर हैं तो क्या आपको तैयारी करनी चाहिए, क्या आपके बढ़ सकते हैं और बढ़ सकते हैं तो कितने बढ़ सकते हैं, किन फैक्टरों पे डिपेंड करता है normalization, ये बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे हम आपके और भी ssc gd को लेकर जो 2021 की वैकेंसी चल रही है उसको लेकर बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि अगर हम पिछले साल की वैकेंसी के बारे में बात करें, जो 2018 की वैकेंसी थी, उनका रिजल्ट कब आया था, तो उनके रिजल्ट आने में 2 महीने का टाइम लग गया था, काफ़ी टाइम लग गया था और, और भी चीज़ें उसमें टाइम बन रही थी। तो वो वैकेंसी और इस वैकेंसी में काफ़ी डिफरेंसेस हैं। डिफरेंसेस क्या है, नेगेटिव मार्किंग का आपको पता चल गया है। दूसरी चीज़, उस टाइम की जो वैकेंसी थी बहुत ज़्यादा वैकेंसी थी, इस बार वैकेंसी कम है। फॉर्म की बात करें तो फॉर्म उस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा भरे हुए थे, इस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा भरे हुए थे, लाखों में, लाखों में फॉर्म भरे हुए थे। तो फॉर्म से डरिए मत। और फॉर्म ये नहीं है कि सब पढ़ने वाले बच्चे भरते हैं, आधे देखने के लिए भी भर देते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, उन चीज़ों पे मत जाइए। एक चीज़ और अभी जो पता चल रहा है कि एग्जाम देने जाते हैं बच्चे तो वो अपने, अ, जो मार्क्स हैं वो बताते हैं कि मेरे 98 सही हैं, 100 सही हैं या कम सही हैं। उन पे भी हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना, उन पे भी हमें ज़्यादा फोकस नहीं करना है। तो मैं बता दूं आपका कि रिजल्ट कब आपका डिक्लेयर होने वाला है। तो देखिए, जैसा कि आपको पता है कि 16 तारीख तक आपका ये चलने वाला है एग्जाम, और 16 तारीख के बाद आपका एग्जाम जो डिक्लेयर होने वाला है, क्योंकि पहले आपका आंसर की आएगा और उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो आपका जनवरी के फर्स्ट वीक में आपके चांसेस हैं कि आपकी जो आंसर की है वो डिक्लेयर कर दी जाए, और सेकंड या एंड ऑफ द जनवरी के आसपास आपका जो फाइनल रिजल्ट है, क्योंकि एक बार आंसर किया जाएगी और उसके बाद फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो I think so मान के चलते हैं कि जनवरी में आपका ये सारा कुछ डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, अभी भी आपको लगता है कि आपके 50 नंबर हैं। दूसरे टॉपिक पर चलते हैं कि आपके नंबर कम हैं तो वो क्या तैयारी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। तो मैं बता दूं आपको कि अगर आपके 50 नंबर हैं तब भी आपको तैयारी करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए? अगर आप गर्ल, गर्ल्स हैं तो आपको तो डेफिनेटली तैयारी कर देनी चाहिए, क्योंकि गर्ल्स की जो वैकेंसी है वो पिछले साल के मुकाबले बराबर ही है और उनको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उनकी सबसे ज़्यादा जो परेशानी है वो फिजिकल को लेकर होती है, क्योंकि लास्ट टाइम में वो इतना मैनेज नहीं कर पाती कि फिजिकल को कवर कर ले। लड़के तो अधिकतर ग्राउंड में रहते हैं और दूसरी तरह की चीज़ें उसमें इन्वॉल्व होती हैं, तो वो उस चीज़ को कवर कर लेंगे। मैं फिर बता देता हूँ कि फिजिकल इतना बड़ा इशू नहीं है, वो पास कर लोगे, लेकिन निरंतर उसमें बने रहना है।
ऐसा नहीं कि बेड से उठे और रेस मार दी या दूसरी तरह की फिजिकल एक्टिविटी आपने कर ली। तो अगर आप महिलाएं हैं और आपके 50-55 नंबर आ रहे हैं तो आपको डेफिनेटली आपको तैयारी कर देनी चाहिए। अगर हम बॉयज़ की बात करें, लड़कों की बात करें और आपके 60-65 के आसपास ही नंबर आ रहे हैं तो आपको तैयारी कर देनी चाहिए, क्योंकि इसमें अभी इन्वॉल्वमेंट होने वाली है normalization की। ये normalization बहुत बड़ा हवा है और हवा किस तरह से काम करता है कि अगर आप बात करेंगे सीजीएल में, तो सीजीएल में बच्चों के 25-25, 24-24 नंबर बढ़े हैं, 10-10 नंबर बढ़े हैं, 5-5 नंबर बढ़े हैं। ये डिपेंड करेगा कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। वो फैक्टर्स क्या होंगे? पहला होगा आपका जो शिफ्ट है वो हार्ड है या नॉर्मल है। दूसरा होगा कि आपने कितनी एक्यूरेसी आपकी रही है, आपकी एक्यूरेसी कैसे रही है एग्जाम में, और भी चीज़ें फैक्टर आपने कितने पकड़े हैं, क्वेश्चन कितने किए हैं, कितने गलत किए हैं, क्या किया है, वो सब कुछ इसमें कवर होने वाला है। तो अगर हम बात करें कि आपका जो शिफ्ट है वो हार्ड है या नहीं है, मैं चाहे ए बी सी डी लिखने को आ जाए, मैं कभी नहीं कहूँगा कि यार मेरा शिफ्ट जो है वो नॉर्मल है। इस दुनिया में मैं मानता हूँ कि कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जो अपने शिफ्ट को ईजी बताने वाला है। सब अपने आप को हार्ड ही बताएंगे कि यार मेरा तो शिफ्ट हार्ड आने वाला है। तो ये डिपेंड कौन करेगा, ये पूरा पूरा एनालाइज करेगा आपका एसएससी। एसएससी देखेगा कि आपका जो शिफ्ट है वो हार्ड है या नहीं है। उसके बाद फैक्टर आपका डिपेंड करेगा कि आपने एक्यूरेसी क्या रही है। मान लीजिएगा आपका 100 क्वेश्चन थे, 100 में से आपने 60 ही पकड़े हैं और 60 के 60 बिल्कुल ठीक गए हैं, तो आपको भी वहां भी फायदा होने वाला है। तो अगर आपके 50 नंबर हैं तो आप ये मत मान के चलिए कि यार मेरा तो कुछ नहीं होने वाला, मैं कैसे करूँगा, क्या करूँगा, क्योंकि normalization में देखिए बहुत बड़ा हवा बैठा हुआ है, किसी को कुछ नहीं पता है कि मेरे कितने सही हैं, कितने गलत हैं, कितने आने वाले हैं, कितने जाने वाले हैं। क्योंकि जब आपके नंबर बढ़ने वाले हैं तो नंबर घटने भी वाले हैं, कुछ के घटने वाले भी हैं, सबके बढ़ेंगे तो कैसे चलेगा। तो अगर आपके 60 नंबर भी हैं और 20 नंबर भी बढ़ा दिए गए तो कहाँ पहुँच जाएंगे कुछ नहीं पता है, या आपके कम भी हो सकते हैं। तो जो बच्चे सोच रहे हैं कि यार मेरा पेपर तो बहुत अच्छा हुआ है, उनका भी नहीं पता है, और जिनका खराब हुआ है उनका भी नहीं पता है। तो अभी हम आ, जब हमारे हाथ में नहीं है, जितना हमारे हाथ में हम उतना ही करने वाले हैं। अगर आपके नंबर कम है तो अपनी तैयारी करते रहिए, फिजिकल की तैयारी एटलीस्ट स्टार्ट कर दीजिएगा, हल्का फुल्का रनिंग कर दीजिएगा। डेली नहीं जा सकते तो कम से कम हफ्ते में 2 4 5 दिन आप जा सकते हैं, 2-4 दिन का आप रेस्ट मार सकते हैं, जिससे कि आप निरंतर अपनी फिजिकल एक्टिविटी में रहें कि कल को आपका अचानक ये सब कुछ हो जाए, आपका फिजिकल में नाम आ जाए, तो ऐसा ना हो कि यार ना हो पाए या कुछ और चीज़ में परेशानी आ जाए। समझ रहे हैं मेरी बात? अगर आपकी मेडिकल में कोई परेशानी है तो उसको देख लीजिएगा, उसको दूर करने की कोशिश कर लीजिएगा। वैकेंसी आगे कब आए पता नहीं चलेगा। और आपको उदाहरण है, ये लाइव उदाहरण है कि सीजीएल में 25-25 नंबर बढ़े हैं बच्चों के।
और महिलाओं से तो मैं खासकर कहना चाहूँगा कि भाई अगर आपको लगता है कि मेरे पेपर ख़राब गया तो आप डेफिनेटली आप तैयारी करते रहिए। आपका भी पता नहीं है कि यार आपका कब आपके मार्क्स हाई हो जाएं, क्योंकि normalization का बहुत बड़ा हुआ है, बहुत सारी चीज़ों पर ये डिपेंड करता है। और आप तो इतना इन्वॉल्व नहीं रहती हैं फिजिकल एक्टिविटी में, तो आपको लास्ट टाइम में अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको परेशानी हो जाएगी फिजिकल क्वालिफाई करने में। हुआ नहीं है फिजिकल, आप इजीली कर लेंगे, लेकिन उसके लिए भी थोड़ा बहुत तो प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। तो तैयारी करते रहिएगा दोस्तों, आ, ऐसा ना हो कि यार बाद में पछताना पड़े। आपको मैंने बता दिया कि आपका जो रिजल्ट है वो जनवरी के महीने के लास्ट तक आपका क्लियर हो जाएगा कि कितने बच्चे जाने हैं, कितने क्या होना है, कितना नहीं होना है और कितने बच्चे निकलने वाले हैं। आपको पता है कि निकलने तो बहुत वाले हैं, क्योंकि दस बारह परसेंट, दस बारह गुना ही आपको बुलाने के चांसेस हैं फर्स्ट स्टेज में। उसके बाद मेडिकल होगा, मेडिकल में वो होगा, उस फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, रीमेडिकल होगा, फिर जाके कहीं आपका फाइनल मेरिट लगेगी। सबसे ज़्यादा बच्चे कहाँ निकलते हैं? फिजिकल में, मेडिकल में, रीमेडिकल में भी बच्चे निकलते हैं। तो चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि स्टेजेस बहुत ज़्यादा हैं। आपका रिटन हो गया, फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, रीमेडिकल होगा, मतलब उनको मलाई चाहिए। ये नहीं है कि आपके यार बहुत ज़्यादा मार्क्स आ गए तो आपका सिलेक्शन पक्का है। अभी स्टेजेस बहुत ज़्यादा बचे हैं, तो आप डीमोटिवेट मत होइए, तैयारी करते रहिएगा। जैसे आपने पेपर में जी जान लगा है उसी तरह से आपका नेक्स्ट स्टेज के लिए भी जाना होगा। फिजिकल फिट कर लीजिएगा, आपका क्या दिक्कत है, तैयारी तो हम खुद ही कर रहे हैं। अगर आपका पेपर कोई दूसरा आ रहा है तो उसकी तैयारी कर लीजिएगा, फिजिकल आप थोड़ा लेटर ऑन कर लीजिएगा। टाइमिंग नहीं मिलेगा कभी आप इस चक्कर में हो कि आपका अब, आ, मेड, आपका डिटेल डिक्लेयर कर दिया आपका फिजिकल के लिए डेट कि भाई इस डेट से होगा, और उसके बाद भी कुछ टाइम देंगे, नहीं देंगे तो टाइम नहीं मिलेगा। जैसे ही आपका, क्योंकि पिछले से कंपेयर करोगे कि जैसे दो महीने पहले हुआ था तो दो महीने का मिलने वाला नहीं मिलेगा, जल्दी ही ये वैकेंसी क्लियर हो जाएंगी। क्योंकि अमित शाह जी ने एक रैली में बोला था कि हम अपकमिंग पचास हज़ार वैकेंसी और आने वाली हैं। इस बार तो एनआईए और सीआरपीएफ में भी नहीं थी, अगर मान लीजिए सीआरपीएफ में ही और वैकेंसी आ जाती, तीस चालीस पचास हज़ार भी आ जाती तो कितने और बढ़ जाती, पच्चीस हज़ार भी आ जाती, दस हज़ार भी आ जाती, पाँच हज़ार भी आती, कुछ तो आती। तो वैकेंसी फिर आने वाली है, तैयारी अपनी करते रहिएगा, कुछ तो सीखने को मिलेगा इससे। तो ये सब कुछ था दोस्तों। अगर आपको अभी भी कुछ जानना है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट्स कर दीजिएगा, Pankaj Foji group Telegram group पर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।